Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, NEET 21 की एग्जाम डेट अनाउंस होने के बाद अभी काफ़ी सारे स्टूडेंट ने कमेंट्स किया है कि NEET 21 एग्जाम के लिए application form कब से स्टार्ट हो रहे हैं। तो दोस्तों, एनटीए के प्रीवियस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग ये मार्च लास्ट में स्टार्ट होने की पूरी पूरी संभावना है और ये अप्रैल तक अवेलेबल रहेंगे। मई में करेक्शन फैसिलिटी अवेलेबल रहने की संभावना है और 10 जुलाई के नियर बाई ये admit Card अवेलेबल हो जाएंगे। हालांकि अभी एनटीए ने एग्ज़ाम डेट अनाउंस तो की है लेकिन कोई शेड्यूल जारी नहीं किया है। लेकिन मैं आपको ये प्रीवियस ईयर्स के अकॉर्डिंग जो एग्ज़ाम कंडक्ट हुई हैं उसके अनुसार मैं आपको बता रहा हूं कि कौन से इवेंट में कितना समय लगता है और वो कब हो सकते हैं। NEET 21 के लिए application form W W W dot N T A NEET dot nic dot in website पर भरे जाएंगे। यहाँ पर ही आपको सभी लैंग्वेज में इंफॉर्मेशन बुलेटिन अवेलेबल होंगे। यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन और कैंडिडेट लॉगिन का ऑप्शन होगा। फिल application form का भी ऑप्शन यहाँ पर ही आपको मिलेगा, जिसके थ्रू आप application form फिल कर सकते हैं। हालांकि अभी 2020 के लिए ये वेबसाइट अपडेट नहीं हुई है, अभी 2020 के इवेंट्स ही दिखा रहा है। रजिस्ट्रेशन के लिए आप इस वेबसाइट पर कंटिन्यू visit करते रहें। जैसे ही रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएंगे मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। साथ ही साथ ये भी बता दूंगा कि आपको application form step by step कैसे फिल करना है। तो आप बने रहें हमारे साथ में। जैसे ही ये application form स्टार्ट हो जाएंगे मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। मिलते हैं नई जानकारी नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।